जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल स्टूडेंट पॉइंट VD में। तो I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो हम फिजिक्स का 25 days क्रैश कोर्स कर रहे हैं, जिसमें आज हमारा डे नंबर सेवन है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Light रिफ्लेक्शन और refraction चैप्टर्स। ये चैप्टर हमें, ये चैप्टर दो पार्ट्स में रहेगा, जिसमें हम शुरू में Light और रिफ्लेक्शन के बारे में पढ़ेंगे और reflection of light हमारे पार्ट टू में रहेगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आएगी तो जाते जाते एक बार हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं Light रिफ्लेक्शन और refraction के बारे में, जिसमें हमने हमारे को पता होना चाहिए कि Light हमेशा किस में ट्रैवल करती है। Light हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है। ठीक है दोस्तों, दूसरी और इसमें कुछ पॉइंट्स है जो मैंने शुरू में ही आपको लिख दिए है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न रहता है। Light वैक्यूम में भी ट्रैवल करती है। ठीक है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Light किस में, वैक्यूम में भी ट्रैवल करती है हमारी Light. ठीक है, और Light की स्पीड वैक्यूम में सबसे ज़्यादा होती है। कितनी स्पीड होती है सबसे ज़्यादा दोस्तों? Three into three into ten raise power eight metre per second इसकी स्पीड रहती है वैक्यूम में। ठीक है दोस्तों, और ये सबसे ज़्यादा स्पीड रहती है Light की किस पे, वैक्यूम में। ये इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूजन इसीलिए आता है क्योंकि दोस्तों एक साउंड है, ठीक है, साउंड हमेशा वैक्यूम में ट्रैवल नहीं करती, ठीक है, और Light वैक्यूम में ट्रैवल करती है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे लुमिनस ऑब्जेक्ट के बारे में। लुमिनस ऑब्जेक्ट कौन से ऑब्जेक्ट होते हैं? जिनकी अपनी Light होती है, जैसे सूरज है, सन है, सन की, सन की खुद अपनी Light है, तो वो ऐसे ऑब्जेक्ट को हम क्या बोलते हैं? लुमिनस ऑब्जेक्ट पढ़ते हैं। ठीक है, इसमें कुछ टर्म है ओपेक, ट्रांसपेरेंट और ट्रांसलूसेंट। ठीक है, ओपेक क्या होता है? जिसमें हम आ-, आपस में वार पार नहीं दे सकते, जैसे हमारी वॉल्स हो गई। ठीक है, वॉल्स क्या है हमारी ओपेक है, वॉल से हम पल्ली साइड को दूसरी साइड को नहीं देख सकते। ठीक है, तो ऐसे सब्सटेंस जिससे हम, अ, अ, वार पार नहीं देख सकते उसको क्या बोलते हैं हम? ओपेक बोलते हैं। ठीक है, ट्रांसपेरेंट क्या होता है? जो जिससे हम ए, उसके बिल्कुल सामने देख सकते हैं। ठीक है, जैसे हमारे जो ग-, शीशे होते हैं गाड़ियों के, ठीक है, उससे हम क्या देखते हैं? वरे पर आपस वार पार देख सकते हैं। ठीक है, तो Light पासिस थ्रू, Light जिसमें पास हो जाती है उसको क्या बोलते हैं हम? ट्रांसपेरेंट बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास ट्रांसलूसेंट। ट्रांसलूसेंट क्या होता है? जिसमें हम प्रॉपर क्लियर नहीं देख पाते उसको क्या बोलते हैं हम? ट्रांसलूसेंट बोलते हैं। ठीक है, जैसे हमारे ग्लास हो गए, ठीक है, कई बार ग्लास क्या होता है, ग्लास से हमारे को प्रॉपर विजुअल प्रॉपर ढंग से दिखाई नहीं देता ना, तो उसको क्या बोलते हैं हम? ट्रांसलूसेंट बोलते हैं। जिसमें हमारे को प्रॉपर क्लियर नहीं दिखाई देता उसको क्या बोलते हैं हम? ट्रांसलूसेंट बोलते हैं। ठीक है, कुछ और टर्म्स इसमें जैसे डिफ्रैक्शन ऑफ Light होगी। डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या की होती क्या है कि जी the phenomena of bending of light around the corners of the opaque object is known as diffraction of light, ठीक है। डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या होती है, जैसे कोई ऑब्जेक्ट हमारे पास, ये ऑब्जेक्ट क्या रहना चाहिए, ओपेक रहना चाहिए। ओपेक होता है जिससे हम वार पार नहीं देख सकते। तो लाइट जब भी इसके कॉर्नर्स पे बचेगी और जो अपनी पोजीशन चेंज कर देगी या बेंडिंग हो जाएगी तो उसको क्या बोलते हैं हम, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट बोलते हैं। जैसे ये कोई हमारे पास सब्सटेंस है, इस पर अगर लाइट बजेगी तो ये क्या होगी, यहाँ को बेंड हो जाएगी, ठीक है। तो ये क्या है हमारे पास डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट है, ठीक है। एक और इसमें मेन पॉइंट है कि light has dual in nature. Light का नेचर कैसा रहता है हमारे पास, ड्यूल नेचर रहता है। ड्यूल का मतलब है हमारे पास क्या कि लाइट पार्टिकल फॉर्म में भी रहती है, ठीक है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। पार्टिकल फॉर्म में भी ट्रैवल करती है, पार्टिकल फॉर्म में क्या फोटोन्स के टर्म में ये रहती है, ठीक है, और एक वेव के टर्म में भी लाइट रहती है, इसलिए हम पार्टिकल लाइट को क्या बोलते हैं, हम ड्यूल इन नेचर बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमारा reflection of light, ठीक है। अब यहाँ से जो मेन पॉइंट्स हमारे यहाँ से शुरू होते हैं, जहाँ से क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं, ठीक है। तो reflection of light क्या होता है, the process of returning the light to the same medium after striking a surface is called reflection of light, ठीक है। मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ कि जैसे यहाँ पे कोई एक शाइनिंग सरफेस है, ठीक है, ये क्या है, कोई शाइनिंग सरफेस है, लाइट आई, ठीक है दोस्तों, यहाँ से क्या हुआ, लाइट आई, लाइट आई इससे टकराई और इधर से क्या होगी, ये रिफ्लेक्ट होगी, ठीक है, इस सब्सटेंस से वो क्रॉस नहीं हुई, ठीक है। यहाँ से लाइट आई और यहाँ से क्या होगी, इसके पास स्ट्राइक करने के बाद ये क्या होगी, वापस रिटर्न आ गई, उसको क्या बोलते हैं हम, reflection of light बोलते हैं, ठीक है। और refraction क्या होता है कि दोस्तों यहाँ से लाइट आई, कुछ यहाँ पे टकराने के बाद थोड़ी सी अपनी पोजीशन उसने चेंज की, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं हम, refraction of light बोलते हैं, ठीक है। यही डिफरेंस होता है दोस्तों रिफ्लेक्शन और refraction में। रिफ्लेक्शन में क्या, रिफ्लेक्शन में क्या है कि लाइट आएगी और टकरा के वापस हो जाएगी। रिफ्रैक्शन में क्या होता है कि लाइट आएगी पर वो पास हो जाएगी, पर उसने अपना क्या कर दिया, पाथ चेंज कर दिया, उसको क्या बोलते हैं हम, रिफ्रैक्शन बोलते हैं, ठीक है। अब रिफ्लेक्शन के कुछ लॉज होते हैं और रिफ्रैक्शन के कुछ लॉज होते हैं। रिफ्लेक्शन के लॉज क्या होते हैं, रिफ्लेक्शन के लॉज होते हैं हमारे पास। पहला लॉ बोलता है रिफ्लेक्शन का कि दी एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होने चाहिए, आपस में इक्वल होने चाहिए। जैसे एग्जांपल के साथ समझाता हूँ कि ये एक रिफ्लेक्शन क्या था, लाइट आई, ये क्या होगी, टकरा गई, ये क्या हुई, टकराई। तो angle of incidence, angle of incidence कैसे निकालते हैं हम, कि हम इस पे क्या करते हैं, एक नॉर्मल ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है। ये का एक लाइन क्या कर दी हमने, नॉर्मल ड्रॉ कर दी, ठीक है। तो इंसिडेंट क्या होता है, जो लाइट आई, ठीक है, तो ये वाला एंगल क्या होगा, इंसिडेंट होगा, ठीक है। जितना ये एंगल होगा, मान लो तीस डिग्री है, उतना ही क्या होगा, जो ये रिफ्लेक्ट होकर एंगल बना, जो ये रिफ्लेक्ट होकर एंगल बना यहाँ पे, वो भी कितना होना चाहिए, तीस डिग्री वो होना चाहिए। ये बोलता है लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे ये आप ये मत समझ लेना कि तीस ही डिग्री होगा, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, पर जितना इंसिडेंट होना चाहिए उतना ही क्या होना चाहिए, रिफ्लेक्शन होना चाहिए। ये हमारा क्या बोलता है, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन बोलता है, ठीक है।
सेकंड लॉ इसका कि इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और normal ray at the same plane, कि जो हमारे पास ये था दोस्तों, यहाँ से Light आई थी, ठीक है, ये क्या थी, इंसिडेंट Light थी, ये वाली इंसिडेंट होती है और ये वाली क्या होती है, रिफ्लेक्टेड होती है, ठीक है, और ये क्या होता है, नॉर्मल होता है। ये सारे किसी एक ही प्लेन में लाया करने चाहिए दोस्तों, थ्री डी डायमेंशनल में नहीं लाया करने चाहिए। ये क्या है, एक ही प्लेन में लाया करने चाहिए, उसको क्या बोलते हैं हम, वो हमारा क्या होता है, लॉज ऑफ सेकंड रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है, सेकंड लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल रे कहाँ सेम प्लेन पे लाए करने चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो दो लॉज थे क्या, angle of incident is equal to angle of reflection, और सेकंड लॉ क्या था, इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल रे किस पे रहनी चाहिए, सेम प्लेन पे रहनी चाहिए, ठीक है। इमेजेस आर टू टाइप्स, ये बहुत ज़रूरी दोस्तों समझने के लिए कि जो इमेज बनती है वो रियल बनती है और वर्चुअल बनती है, ठीक है। ध्यान से देखना इस टॉपिक को, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है कि रियल कैसे बनेगी, वर्चुअल कैसे बनेगी, ठीक है, इन्वर्टेड कैसे बनेगी, इरेक्ट कैसे बनेगी दोस्तों। तो ये कुछ टर्म्स होती है जो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन पैदा करती है, ठीक है। तो आज हम इस कंफ्यूजन को बिल्कुल अच्छे से क्लियर करेंगे। सबसे पहले देखेंगे हम रियल इमेज, ठीक है, रियल इमेज कैसे बनती है, रियल इमेज कैसे बनती है, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले देखें हम रियल इमेज। तो मैं आपको एग्जांपल के साथ समझाता हूँ कि कोई हमारे पास ये मिरर है, ये जो कनकेव भी हो सकता है, कन्वेक्स भी हो सकता है दोस्तों। ये हम आगे पढ़ने वाले कि कनकेव है ये कि कन्वेक्स मिरर है, ठीक है। तो ये क्या हुआ कि यहाँ पे क्या हुआ, Light Light आई, ठीक है, यहाँ से क्या हुआ, Light, ये इसका क्या प्रिंसिपल ऑफ एक्सिस होती है दोस्तों, हम आगे पढ़ेंगे तो इसलिए अभी कंफ्यूजन नहीं होगा। यहाँ से Light है, यहाँ पे क्या था, एक ऑब्जेक्ट था, ठीक है, इस ऑब्जेक्ट से यहाँ से Light गई, ठीक है, और यहाँ से पास होगी, ठीक है। फिर से एक, एक यहाँ से एक ऑब्जेक्ट गई, ठीक है, तो ये यहाँ से पास होगी, यहीं से Light एक गई तो ये क्या होगी, यहाँ से पास होगी, ठीक है। तो यहाँ जैसे क्या बन जाती है, एक इमेज बन जाती है, ठीक है। अब दोस्तों क्या था, रियल इमेज क्या होगी कि जिस साइड आपकी lens था उसी साइड क्या बनी, इमेज बनी, उस इमेज को क्या बोलते हैं हम, रियल इमेज बोलते हैं, ठीक है। ये क्या होगी, यहाँ से Light आई, यहाँ से बेंड हुई, ठीक है, एक यहाँ से क्रॉस हुई, ठीक है, जहाँ ये मीट की मीट हुआ वहां पे क्या बन गई, एक इमेज बन गई, उस इमेज को क्या बोलते हैं हम, रियल इमेज बोलते हैं। और वर्चुअल इमेज क्या होती है दोस्तों, वर्चुअल इमेज होती है जैसे मान लो एक कोई प्लेन है, ठीक है, फिर से यहाँ से कोई प्रिंसिपल एक्सिस, यहाँ कोई ऑब्जेक्ट रखा है, यहाँ से Light आई, ठीक है, तो इसने क्या कर दिया, Light को यहाँ से डाइवर्स कर दिया, ठीक है, आगे क्रॉस नहीं हुई Light, यहाँ बच के क्या होगी, टकरा गई, ठीक है। दूसरी Light मान लो, दूसरी Light क्या हुआ कि दूसरी Light इसने यहाँ से पास कर दी, ठीक है, या यहाँ से रख लो, यहाँ से क्या होगी, दूसरी Light पास होगी, ठीक है। तो अब क्या हो गया कि ये क्या करता है हमेशा, ये बनाता है वर्चुअल इमेज, जैसे ये हो गया डॉटेड डॉटेड डॉटेड, ये जहां मिलेंगे वो क्या बना देगा, वर्चुअल इमेज बनाएगा। एक्चुअल इसका एग्जांपल देता हूँ मैं आपको, जैसे हमारे घर पे मिरर होते हैं, ठीक है, मिरर में क्या होता है, हमारे मिरर हमेशा कैसी इमेज बनाते हैं, वर्चुअल इमेज बनाते हैं। कैसे वर्चुअल हुई वो लगती वो, क्योंकि वो क्या होता है हमारे को मिरर क्या होता है, मिरर हमारे सामने होता है तो हमारे को लगता है कि कोई आदमी, अगर हम मिरर के सामने खड़ेंगे तो हमारे को लगता है कोई मिरर पे भी कोई हमारी तरह एक आदमी खड़ा है, मतलब वो क्या है, मिरर के पीछे कोई आदमी खड़ा है, तो इमेज कहाँ बनी, मिरर के पीछे बन रही हो, ठीक है। और रियल में क्या होता है, जो इमेज बनी थी, जैसे ये थी ऑब्जेक्ट, ठीक है, तो यहाँ जैसे क्या बन गई थी, एक इमेज बन गई थी, ठीक है, यहाँ कोई एक ऑब्जेक्ट था, यहाँ से क्रॉस, यहाँ से क्रॉस हुआ, यहाँ से क्रॉस हुआ, तो यहाँ क्या बन गई थी, उसी लेंस के सामने को बन गई थी इमेज, ठीक है। तो वो कौन सी इमेज होती है, रियल इमेज होती है, ठीक है। वर्चुअल में क्या हुआ कि यहाँ से लाइट गई, ये यहाँ से डिफ्लेक्ट होगी, ठीक है, और एक लाइट ऐसे क्रॉस हुई, तो हमने क्या करी है, इनके इमेजिनरी लाइन मिला के यहाँ पे क्या बन गई, एक इमेज बन गई, जहाँ ये मिलेंगे वहाँ क्या बन जाएगी, एक इमेज बन जाएगी, ठीक है। तो वो इमेज क्या होगी कि वो इमेज कहाँ बनी, एक कोई हमारे पास सरफेस था, ठीक है, उसके कहाँ बनी, बैक साइड पे बनी, तो ऐसी इमेज को क्या बोलते हैं हम, वर्चुअल इमेज बोलते हैं, ठीक है। यही डिफरेंस होता है हमारे पास रियल इमेज और वर्चुअल इमेज में, ठीक है। इसीलिए मिरर हमेशा कौन सी इमेज बनाते हैं, जो हमारे पास मिरर होता है वो हमेशा वर्चुअल इमेज बनाता है, ठीक है। वो वर्चुअल इमेज कैसे, क्योंकि दोस्तों हमारे को मिरर क्या, हमारे जब हम मिरर के सामने कोई भी चीज़ रखते वो ऐसा लगता है हमारे को कि कोई चीज़ हमारे पास मिरर के बिल्कुल पीछे भी वैसी चीज़ रख रखी है सेम, ठीक है। तो इसलिए वो क्या होती है, जो हमारे पास मिरर के बिल्कुल पीछे इमेज बन रही है, ठीक है, वो ऐसी इमेज को क्या बोलते हैं हम, वर्चुअल इमेज बोलते हैं। इसलिए मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, वर्चुअल इमेज बनाता है मिरर, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है, ठीक है। एक पढ़ेंगे हम इन्वर्टेड, ठीक है, इन्वर्टेड होता क्या है, ठीक है, एक टर्म होती है इन्वर्टेड, ठीक है, ये भी बहुत जगह हम यूज करेंगे अभी। इन्वर्टेड इमेज बना रहा है। इन्वर्टेड क्या होती है कि मान लो कोई इमेज ऐसी है, ठीक है, वो किसी, वो जो, जो, जो कोई ऑब्जेक्ट ऐसा है जो इसकी इमेज बनेगी वो क्या बन जाएगी, इसकी उल्टी बन जाएगी, ठीक है, वो क्या बन जाएगी, उल्टी बन जाएगी, तो उसको क्या बोलते हैं हम, इन्वर्टेड बोलते हैं, ठीक है। एक टर्म पढ़ेंगे हम इरेक्ट, ठीक है, इरेक्ट क्या होता है दोस्तों, ठीक है, इरेक्ट होता है कि कोई इमेज है, अगर कोई इमेज है स्टेट, तो वो इमेज भी क्या बनेगी, स्टेट ही बनेगी, चाहे वो ऐसे बने चाहे वो ऐसे बने, ठीक है, पर वो इमेज कैसे बनेगी, स्टेट ही बनेगी, उसको क्या बोलते हैं हम, इरेक्ट बोलते हैं, ठीक है। कहीं जैसे कोई मान लो ये इमेज, इसकी कोई ऐसे और टेढ़ी करके इमेज नहीं बनेगी, ठीक है, सीधी अगर कोई चीज़ है तो उसकी सीधी अगर इमेज बन रही तो उसको क्या बोलते हैं हम, इरेक्ट बोलते हैं, ठीक है दोस्तों। ये टर्म है कुछ बहुत ज़्यादा। एक टर्म है हमारे पास laterally inverted, L A T E R A double L Y inverted, ठीक है, ये टर्म भी बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। लेटरली इन्वर्टेड का मतलब होता है कि कोई चीज़ हमारे पास, मान लो अगर आप शीशे के सामने ए लिख देंगे तो वो यहाँ जो क्या कर देगा, जैसे मान लो पी लिख देंगे, ठीक है, यहाँ शीशा लगा दिया तो शीशे के ऊपर कैसी इमेज बनेगी, उसकी उल्टी बन जाएगी, ठीक है। आप कई बार शीशे के सामने खड़े होंगे तो जब आप शीशे के सामने अगर राइट हाथ उठाएँगे तो पली साइड से कौन सा हाथ उठेगा, लेफ्ट हाथ उठेगा। जब देखना दोस्तों अभी शीशे के सामने खड़ के देख लेना कि जब आप राइट हाथ उठाओगे तो जो शीशे पे इमेज बनेगी वो कैसे बनेगी, वो वो शीशे पे कौन सी इमेज उठाएगा, वो लेफ्ट इमेज उठाएगा, इसलिए उसको क्या बोलते हैं हम, लेटरली इन्वर्टेड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लेटरली इन्वर्टेड बोलते हैं। इसका एग्जाम्पल जैसे एम्बुलेंस होता है, एम्बुलेंस कैसा लिखा होता है दोस्तों, A M B यू ऐसे लिखा होता है एंबुलेंस, ठीक है। एंबुलेंस ऐसे लिखा होता है, जब हम शीशे में देखते हैं उसको वो क्या बन जाता है, सीधा बन जाता है, ठीक है। इसलिए एंबुलेंस में हमेशा एंबुलेंस क्या सा लिखा होता है, उल्टा लिखा होता है, क्योंकि मिरर कैसी इमेज बनाता है, मिरर बनाता है हमारे पास वर्चुअल, ये ध्यान रखना दोस्तों, वर्चुअल या इरेक्ट इमेज बनाता है, ठीक है। या हमारे पास कैसी इमेज बनाता है, वो लेटरली इन्वर्टेड बनाता है। लेटरली इन्वर्टेड का क्या मतलब है, कोई चीज़ अगर उल्टी हो तो उसको क्या कर देता हो, सीधी कर देता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स है, इससे क्वेश्चन आता ही आता है। क्या रियल इमेज है दोस्तों, रियल इमेज क्या है, उसी साइड बनेगी, अगर उसी जिस साइड लेंस है, जिस साइड ऑब्जेक्ट है उसी साइड अगर इमेज बनेगी उसको रियल बोलेंगे, अगर उसके बैक साइड पे इमेज बन रही है तो उसको वर्चुअल इमेज बोलेंगे, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट हमारे पास image formed by plane mirror. तो प्लेन मिरर कौन सी इमेज बनाता है दोस्तों, अभी अभी बताया मैंने, प्लेन मिरर बनाता है हमारे पास virtual, V I R T U R, virtual और इरेक्ट इमेज बनाता है, ठीक है। वर्चुअल क्या होगा दोस्तों, प्लेन मिरर उसके बैक साइड इमेज बनाता है, और इरेक्ट कैसे बनाता है, जैसे अगर हम सीधे खड़े, अगर मिरर के सामने हम सीधे खड़े तो उसको टेढ़ा थोड़ी बताएगा मिरर, मिरर भी क्या बनाएगा, सीधा ही बताएगा, तो वो क्या हुआ, इरेक्ट हुआ, ठीक है। और प्लेन मिरर कैसी इमेज बनाता है, लेटरली इन्वर्टेड भी बनाता है। 2022 में क्वेश्चन आया दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैं अब आपको बार बार बोल रहा हूँ कि ये क्वेश्चंस एग्जाम्पल से क्वेश्चंस बहुत आते हैं। जैसे एम्बुलेंस लिखा होता है, वो भी क्या, वो भी किसका एग्जाम्पल दोस्तों, लेटरली इन्वर्टेड का एग्जाम्पल है, ठीक है। इसमें कुछ चीज़ें याद करने की कि जो साइज ऑफ इमेज होगी, जो ऑब्जेक्ट की साइज होगी वो ही इमेज का साइज होगा। मान लो अगर ये तीन सेंटीमीटर जो अगर आप शीशे के सामने तीन सेंटीमीटर खड़े होते हैं तो आपकी इमेज भी क्या तीन सेंटीमीटर ही बनेगी, ठीक है, सेम इमेज बनती है, डिस्टेंस भी उतना ही बनता है दोस्तों, ठीक है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इमेज प्लेन मिरर कौन सी बनाता है, लेटरली इन्वर्टेड बनाता है। तो ये तीनों ही पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं exam पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है दोस्तों। तो साथ साथ हमेशा नोट्स भी बना दिया करो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है दोस्तों। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। स्फेरिकल मिरर के टाइप्स पढ़ेंगे हम, कन्वेक्स मिरर क्या होता है और concave मिरर क्या होता है, ठीक है दोस्तों। जैसे कि आपको इमेज में दिख रहा है, ठीक है, अगर मान लो, या ऐसे बना देता हूँ दोस्तों, ठीक है, ऐसे बना देता हूँ, ये ऐसे कंफ्यूजन मत होना कि लाइट आ रही है और यहाँ से रिफ्लेक्ट हो रही है, यहाँ से आ रही है रिफ्लेक्ट हो रही है, जो जिसका जो सेंटर वाला पोर्शन हो, होता है जो वो क्या होता है, थिक रहता है, उसको क्या बोलते हैं हम, कन्वेक्स मिरर बोलते हैं, ठीक है दोस्तों। concave मिरर क्या होता है हमारे पास, ये ये हमारे पास मिरर है, ठीक है, उसका जो सेंटर वाला पार्ट होता है वहाँ से रिफ्लेक्शन होती है, ठीक है। तो concave मिरर क्या होता है हमारे पास, ये वाली, ये वाला मिरर कौन सा हमारे पास, concave मिरर है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे आप इमेज में देख पा रहे हो कन्वेक्स क्या था कि यहाँ से थिक था तो यहाँ से Light आई, ये क्या होगी, डाइवर्ज करती है हमेशा। ये भी याद रखना दोस्तों, जो कन्वेक्स मिरर होता है वो क्या होता है, डाइवर्जिंग होता है। क्या होता है, डाइवर्जिंग होता है, क्योंकि इसने क्या किया, Light आई, ठीक है, ये क्या कर दी, बाहर को फेंकी, यहाँ से Light आई, इसने बाहर को फेंक दी, तो ये क्या कर रहा है, डाइवर्जिंग कर रहा है। और कन्वर्जिंग का मतलब होता है कि ये Light आई तो इसने क्या किया, यहाँ को किया, ठीक है, यहाँ से बाहर को थोड़ी फेंका, अंदर को किया, वहाँ से यहाँ से कोई Light आएगी उसको अंदर को कर देगा, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं हम, कन्वर्जिंग बोलते हैं। तो इसलिए याद रखना जो कनकेव मिरर होता है वो कौन सा होता है, कन्वर्जिंग इन नेचर होता है। जो कन्वेक्स होता है वो क्या होता है, डाइवर्जिंग इन नेचर होता है, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हम पढ़ने वाले हैं स्फेरिकल मिरर्स के दोस्तों, ठीक है। इसमें इंपॉर्टेंट टर्म्स क्या होती है कि एक होता है हमारे पास, ये क्या होता है, कनकेव मिरर होता है, ठीक है। तो इसमें Light कहाँ से आती है, यहाँ से Light आती है, ठीक है। तो जो इसके सेंटर वाली लाइन होती है इस लाइन की, उसको बोलते हैं हम प्रिंसिपल एक्सिस। उसको क्या बोलते हैं हम, प्रिंसिपल एक्सिस होती है। जो उस मिरर का जो सेंटर वाला पार्ट होता है उसको बोलते हैं हम सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। जो उन दोनों का हाफ होता है उसको क्या बोलते हैं हम, फोकस बोलते हैं, ठीक है। और जो दोस्तों यहाँ पे जो ये प्रिंसिपल एक्सिस और ये वाली मिरर का पॉइंट लाइन बोलते हैं उसको बोलते हैं हम पोल बोलते हैं, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है, वैसे पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट नहीं है, पर फिर भी मैंने आपको यहाँ पे करवा दी कि क्या प्रिंसिपल एक्सिस होते हैं हमारे पास, क्या रिफ्लेक्टेड, ये रिफ्लेक्टेड पोल बोलते हैं इसको, ठीक है, और फोकस क्या होता है हमारे पास और सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, ठीक है। वैसी सेम दोस्तों कन्वेक्स मिरर में भी होता है, बट डिफरेंस ये है दोस्तों कि डिफरेंस जैसे कि आप इमेज में देख रहे हो, देख रहे होंगे कि जो पहले इंसिडेंट रेज कहाँ से आती है, कनकेव में कहाँ से आती है, कहाँ से आएगी इंसिडेंट रेज, यहाँ से आएगी, ठीक है। तो कनकेव क्या होता है हमारे पास, कन्वर्जिंग होता है, तो ये क्या करता है, फोकस में मिल जाएगा, मान लो ये कन्वर्जिंग है। पर जो हमारे पास कन्वेक्स होता है वो क्या होता है, डाइवर्जिंग होती है, रेज हमेशा यहीं से आएगी, ठीक है। वो क्या करते हैं, डाइवर्ज कर देता है, ठीक है। पर उसको हम क्या करते हैं, डॉटेड मिलाते हैं, ठीक है। और कोई यहाँ से भाई तो इसने क्या की, डाइवर्ज की, फिर उसको हम डॉटेड मिलाएँगे, ठीक है। तो इसीलिए इसका फोकस पॉइंट क्या कहाँ रहता है, आगे रहता है, ठीक है। जो इसका रिफ्ले वो एरिया है जहाँ से Light पास नहीं होती उस साइड इसका फोकस रहता है। सेंटर ऑफ कर्वेचर इसका दोस्तों इस साइड रहता है। पोल इसका क्या होता है, पोल क्या होता है, जो ए वाली लाइन कौन सी होती है, इसको बोलते हैं हम प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं हम, प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं, ठीक है। जो प्रिंसिपल एक्सिस और मिरर, मिरर के जो ए वाला पॉइंट्स होता है उसको क्या बोलते हैं हम, पोल बोलते हैं। तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी हम कुछ जनरल टर्म्स पढ़ेंगे जिसमें आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा कि हम कैसे हमारे पास इमेज बनती है। तो हमारे पास चार फार्मूले होते हैं इमेज बनाने के, तो इसको आप ध्यान से देख लोगे तो आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आ जाएगा कि कैसे हमारे पास इमेज फॉर्मेशन होती है, ठीक है। पहला पॉइंट इसका है कि incident ray of light parallel to the principal axis, ठीक है। तो इसको ध्यान से सुनना दोस्तों कि कोई हमारे पास ये क्या एक मिरर है, ठीक है।
ये क्या है इसकी प्रिंसिपल, इसकी लाइन है, प्रिंसिपल एक्सिस लाइन है, ठीक है। मान लेते हैं इसका ये क्या है, फोकस है, ठीक है, और ये क्या हमेशा सेंटर ऑफ कर्वेचर है। तो पहला पॉइंट हमारा ये बोलता है कि जब भी लाइन पैरेलल आएगी किसके, प्रिंसिपल एक्सिस के, मतलब मान लो कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पे, ठीक है, जब भी लाइन किसके पैरेलल आएगी, प्रिंसिपल फोकस, प्रिंसिपल ये है, प्रिंसिपल एक्सिस है, इसके लाइन जब भी पैरेलल आएगी, देखो ये लाइन जब भी पैरेलल आएगी, ठीक है, वो हमेशा फोकस पे ही मीट करेगी। दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ कि जो भी लाइन, जो भी इंसिडेंट रेज आएगी किसके पैरेलल होनी चाहिए, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होनी चाहिए, वो हमेशा कहाँ मीट करेगी, फोकस पे ही मीट करेगी। तो जैसे ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आई तो कहाँ मीट करेगी, ये फोकस पे मीट करेगी, ठीक है। मान लो यहाँ से कोई एक सेम लाइन आई, सेम लाइन आई, ठीक है, किसके पैरेलल है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, तो कहाँ मीट करेगी, फोकस पे मीट करेगी, हमेशा कहाँ मीट करेगी, फोकस पे मीट करेगी। वैसे ही सेम कन्वेक्स में भी दोस्तों सेम फार्मूले सबके लिए सेम रहेंगे, ठीक है। वैसे ही इसका क्या है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है तो फोकस कहाँ रहता है इसका, यहाँ रहता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर कहाँ रहता है इसका, यहाँ रहता है, ठीक है। ऑब्जेक्ट यहाँ पे मान लो ये कोई लाइन आई तो ये कहाँ मिलेगी, कहाँ मिलेगी दोस्तों, किसके पैरेलल है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, तो कहाँ मिलेगी ये, फोकस पे ही मिलेगी। तो फोकस पे कैसे मिलेगी ये, ठीक है, यहाँ से क्या हो जाता है, डाइवर्ज हो जाती है, कन्वेक्स क्या होता है, डाइवर्ज होता है, ठीक है, पर जब हम इसको डॉटेड मिलाएंगे तो ये कहाँ मिलेगी, फोकस पे ही मिलेगी। वैसे ही सेम है, कोई लाइन यहाँ से आ रही है, फिर किसके पैरेलल है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, यहाँ से क्या हो जाती है, डाइवर्ज हो जाती है, पर मीट कहाँ करेगी इसको, जब हम डॉटेड आगे मिलाएंगे तो कहाँ मीट करेगी ये, फोकस पे ही मीट करेगी। तो पहला फार्मूला ये था हमारा, ठीक है, चार ये दोस्तों ध्यान से देखेंगे हम, ठीक है। पहला क्या था हमारे पास कि incident ray of light parallel to the principal axis always meet in, always meet in focus. कहाँ मीट करेगी वो, फोकस पे मीट करेगी। तो ये हमारे पास पहला फार्मूला था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरी, दूसरा फार्मूला है कि incident ray of light passing through the focus that is travel its parallel to the principal axis, ठीक है। इसको भी हम जनरल फार्मूले से ही देखेंगे, जिसको भी हम इमेज के फॉर्म में ही देखेंगे, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। अब मान लो क्या होगा, पहले किसके पैरेलल आई थी वो, पहले आई थी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, तो कहाँ मिल रही थी वो, फोकस पे मिल रही थी। अब सेम, अब अगर मान लो कोई लाइन, अब अगर कोई लाइन, ये क्या सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये क्या है, फोकस है, ठीक है। और अगर हमारे पास कोई लाइन, ध्यान से सुनना दोस्तों, फोकस से जा रही हो, अगर कोई लाइन हमारे पास क्या फोकस से जा रही हो, तो वो किसके पैरेलल आएगी, हमेशा किसके पैरेलल आएगी, वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएगी, ठीक है दोस्तों। दोबारा से मैं रिपीट कर देता हूँ कि अगर पहले क्या था दोस्तों, पहले था कि अगर कोई लाइन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती थी तो वो कहाँ मीट करती थी, फोकस पे मीट कर रही थी, पहला फार्मूला ये था। दूसरा क्या था दोस्तों कि अगर कोई लाइन मान के चलते हैं, अगर कोई लाइन फोकस से जाती है तो पैरेलल किसके चलेगी, वो चलेगी पैरेलल हमेशा किसके, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चलेगी, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। नेक्स्ट हमारे पास कि incident ray of light passing through the centre of curvature and they retrace its path after reflection. तीसरा फार्मूला ये बोलता है कि हमारे पास अगर कोई लाइन, फिर से प्रिंसिपल एक्सिस बनाएंगे, फोकस बनाएंगे, क्या बनाएंगे, सेंटर ऑफ कर्वेचर बनाएंगे, ठीक है। तीसरा फार्मूला बोलता है कि अगर कोई लाइन, क्या, अगर कोई लाइट हमारे पास सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती है, पहले किससे पास हुई थी, फोकस से पास हुई थी, तो पैरेलल किसके आएगी, आ गई थी, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ गई थी। पर अगर कोई लाइन हमारे पास सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती है, कहाँ से पास हुई दोस्तों, सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हुई, तो वो लाइन वैसी वापस, वो जब भी वो रिफ्लेक्ट करेगी वो वापस वैसी ही बैक रिफ्लेक्ट करेगी। मतलब अगर वो ऐसे आ रही है कोई रेज तो ऐसी वो वापस चल जाएगी, ठीक है दोस्तों। अगर कोई रेज ऐसे आ रही तो ऐसी क्या चलाएगी, वो वापस चल जाएगी, ठीक है। मतलब अगर ऐसे आ रही तो ऐसी क्या चलाएगी, वो वापस चली जाएगी। ये हमारा बोलता है तीसरा फार्मूला। पहला फार्मूला क्या था दोस्तों कि अगर कोई लाइट पैरेलल आती किसके, प्रिंसिपल एक्सिस के, तो कहाँ मीट करेगी, फोकस पे मीट करेगी। दूसरा फार्मूला यह था कि अगर कोई लाइट फोकस से जा रही है तो किसके रिफ्लेक्ट होके कैसे जाएगी, और पैरेलल चल जाएगी, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चल जाएगी। तीसरा फार्मूला है कि अगर कोई लाइट सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाती है, सी से जाती है, तो वो वैसी वापस बैक चल जाती है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ कनकेव का किया तो ये एक कोई लाइट आई, ठीक है, मान लो यहाँ से कोई लाइट आई थी, किसके पैरेलल थी, सेंटर ऑफ कर्वेचर के पैरेलल थी, तो वो वै-, वैसी वापस चल जाती है, ठीक है। कोई लाइट आ रही तो वो वैसी बैक चल जाती है वापस। तो ये था हमारे पास तीसरा फार्मूला, ठीक है। चौथा फार्मूला है कि incident ray light travelling oblique to the principal axis is reflected oblique after striking the spherical mirror as its pole. चौथा फार्मूला अब जनरल सा दोस्तों कि अगर ये क्या था प्रिंसिपल एक्सिस, तो इस पॉइंट को क्या बोलते हैं हम, पोल बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं हम, पोल बोलते हैं। अगर कोई लाइट पोल से टकराती है तो जिस जैसे वो ऐसे टकरा रही तो इसी वे से वो क्या जाती है, बैक आ जाती है। जो प्रिंसिपल एक्सिस होती है वो कैसे बिहेव करती है, एज अ नॉर्मल बिहेव करती है, इसलिए एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्लेक्टेड, ठीक है। तो ये था हमारे पास चौथा, वैसी उसमें सेम वैसी, ठीक है। अगर इस, अगर हम बात करें कन्वेक्स की बात करें तो कन्वेक्स में क्या है, प्रिंसिपल फोकस होता है, ठीक है। तो ये यहाँ टकराई तो यहाँ से क्या हो जाती है, वापस हो जाती है, ठीक है दोस्तों। तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो ये जो हम पढ़ने वाले हैं ये इमेज फॉर्मेशन है किसकी, कनकेव मिरर की। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे क्वेश्चन आता है, ठीक है। क्वेश्चन भी मैं आपको बता दूंगा कि कौन सा क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, और मैक्सिमम hp tet में रिपीटेड क्वेश्चन बहुत आते हैं, पर बेसिक आपके स्ट्रांग होने चाहिए। बेसिक अगर स्ट्रांग है तो आगे जब भी आप कमीशन का पेपर तो दोगे ही दोगे, hp tet तो सिर्फ क्वालिफाइंग क्वालिफाइंग पेपर है, ठीक है। इसलिए क-, हमारी जो वीडियोस होती है वो पूरी आपकी कमीशन के, अ, पॉइंट ऑफ व्यू से भी बनाई गई है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम image formation of concave mirror, ठीक है दोस्तों। इसमें कुछ चीज़ें आपको मैं पहले ही बता दूं क्या याद करनी है। जब भी कनकेव मिरर होगा, ध्यान से सुनना दोस्तों, एक तो हमेशा अपने साथ कॉपी और पेन जरूर रखें, जो मैं पॉइंट्स बोलता हूँ उसको अपने पास जरूर लिख ले, ठीक है।
तो जब भी हमारे पास कनकेव मिरर होगा, कनकेव मिरर, कनकेव मिरर हमेशा कौन सी इमेज बनाएगा? रियल। कौन सी इमेज बनाएगा दोस्तों? रियल और वर्चुअल दोनों इमेज बनाता है। कनकेव मिरर कैसी इमेज बनाता है? रियल और वर्चुअल दोनों इमेज बनाता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रियल क्या होती है? जो उसी, उसी डायरेक्शन पे बनेगी, जैसे यहाँ बन रही है, ठीक है। अभी आपको समझा, समझा दूंगा कि कैसे रियल बन रही है, कैसे, ठीक है, वर्चुअल बनेगी। पहली बात ये याद रखनी, कनकेव मिरर कैसी इमेज बनाता है? रियल और वर्चुअल इमेज बनाता है। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है, ठीक है। अब हम कुछ इसका एग्जाम्पल देखेंगे, ठीक है, कि कैसे अगर हम ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखते हैं। पहले कनकेव मिरर बनाओ दोस्तों, ये क्या हमारे पास कनकेव मिरर है, ठीक है। ये क्या हमारे पास एक प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है दोस्तों। ये क्या हमारे पास फोकस है, ये क्या हमारे पास सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ठीक है। तो अगर कभी भी ऑब्जेक्ट कहाँ है इन्फिनिटी पे, इन्फिनिटी होता है हमें पता नहीं ऑब्जेक्ट कहाँ है, तो क्या होगा, उसकी इमेज कहाँ बनेगी। तो पहली बात दोस्तों क्या है, पहली बात की जो हमारे पास इंसिडेंट रे आएगी वो कैसे आएगी, ऐसे आएगी, पैरेलल आएगी। मान लो ये क्या आई, इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रेज आ गई, ठीक है। तो जब भी इंसिडेंट रेज पैरेलल होती है किसके, प्रिंसिपल एक्सिस के, तो वो कहाँ मीट करती है दोस्तों, हमारा पहला फार्मूला था, कहाँ मीट करती हो, फोकस पे मीट करती है। तो ये वाली फोकस पे मीट करी, ये भी पैरेलल थी तो ये कहाँ मीट करेगी, फोकस पे मीट करेगी, ठीक है। तो इसमें अब क्या बनेगा, जो इमेज बनेगी वो कहाँ बनेगी दोस्तों, फोकस पे बनेगी। कहाँ बनेगी, फोकस पे बनेगी, ठीक है। तो पहली बात कि जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी था तो इमेज कहाँ बनी दोस्तों, फोकस पे बनी। इमेज कहाँ बनी, फोकस पे बनी। और इमेज कैसी बनी दोस्तों, बहुत ही छोटी बनी। देखो मीट करने के हमारे को पॉइंट नहीं दिख रहा, तो इमेज कैसे बनी, बहुत ज़्यादा पॉइंट साइज इमेज बनी, मतलब एक पॉइंट के बराबर इमेज बनी। इसको हम हाईली डिमिनिश्ड भी बोलते हैं। डिमिनिश्ड का मतलब होता है बहुत छोटी, ठीक है। कैसी इमेज बनेगी दोस्तों, तो बताओ मेरे को कैसी इमेज बनेगी। लेंस जिस साइड लेंस था उसी साइड इमेज बन रही है, उसी साइड इमेज बन रही है दोस्तों, ठीक है। जहां से लाइन पैरेलल लाइन आई, जहां से हमारे पास इंसिडेंट रे आई, उसी साइड क्या बन रही है, इमेज बन रही है, ठीक है। तो ये कौन सी इमेज होती है, रियल इमेज होती है, ठीक है दोस्तों। शुरू में बताया था मैंने कौन सी इमेज बनेगी, रियल बनेगी। पर ये दोस्तों क्या बनती है, थोड़ी सी उल्टी बनती है। मान लो अगर ये ऑब्जेक्ट है तो इसकी इमेज जो बनेगी थोड़ी सी उल्टी, जैसे सर्कल का कोई इन्वर्टेड होता है दोस्तों। मान लो कि ये कोई ऑब्जेक्ट है तो इसकी क्या छोटी सी इतनी सी क्या बन जाएगी, इसकी इमेज बन जाएगी, ठीक है, पॉइंट साइज इमेज बन जाएगी। तो पहला पॉइंट ये था कि जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे होता है तो इमेज कहाँ बनती है, फोकस पे। ये कई बार दोस्तों पूछ देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास, जब ऑब्जेक्ट हमारे पास सी के पीछे है, ठीक है, फिर से हम बना देंगे, क्या बनाएंगे, कनकेव मिरर बनाएंगे, कनकेव बना देंगे, ठीक है।
तो मैं यहाँ पे कलर चेंज कर लेता हूँ दोस्तों, अगर आपको कोई दिक्कत ना हो। ये बना दिया हमने कनकेव, यहाँ से क्या प्रिंसिपल एक्सिस कर दी, फिर से पहले फोकस, फिर उसके बाद सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। अब इमेज कहाँ है हमारे पास, सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड है। बियॉन्ड कहाँ है, ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है दोस्तों हमारे पास, सी के पीछे। तो यहाँ पर हमने सी के पीछे क्या रख दिया, ऑब्जेक्ट रख दिया, ठीक है। तो ये क्या करता है हमेशा, अब देखो अब Light कहाँ से आएगी, ऑब्जेक्ट के पास से आएगी, तो ये कहाँ आई, किसके पैरेलल आई, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आई। तो पहला फार्मूला दोस्तों, प्रिंसिपल एक्सिस के जब भी पैरेलल आती है तो कहाँ मीट करती है, फोकस पे मीट करती है, तो हमने कहाँ कर दिया, फोकस पे मीट करवा दिया। अब जो दूसरी रे आएगी दोस्तों, इसकी दूसरी भी ध्यान से सुनेंगे, वो आती है आपका फोकस से मीट होके, ठीक है। कहाँ से आती है वो, फोकस से क्रॉस होके। तो ये वाली कहाँ से आई हमारे पास, मान लो फोकस से क्रॉस होके आई। तो ये हमारे पास दूसरा फार्मूला था दोस्तों। दूसरा फार्मूला क्या करता है, जब भी कोई इंसिडेंट लाइट फोकस से पास होती है तो किसके पैरेलल आती है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है। तो प्रिंसिपल एक्सिस ये हमारी, ठीक है, तो इसके पैरेलल आ जाएगी वो, तो ऐसे रिफ्लेक्ट होएगी, ठीक है। तो दोस्तों जहाँ ये पॉइंट मिला, जहाँ ये हमारे पास पॉइंट मिला, कहाँ मिला पॉइंट, यहाँ मिला, तो यहाँ क्या बन जाएगी, इमेज बन जाएगी। अब मैं पूछूँगा इमेज कहाँ बनी दोस्तों, इमेज कहाँ बनी, एफ और एफ और सी के बीच बनी। इमेज कहाँ बनी, एफ और सी के बीच बनी। तो पहला पॉइंट क्या है, इमेज कहाँ बनेगी दोस्तों, एफ एंड सी के बीच बनेगी, जब भी ऑब्जेक्ट कहाँ रखा होगा, सी से पीछे रखा होगा, ठीक है। दूसरी बात दोस्तों, नेचर कैसा है इमेज का, रियल है, उसी साइड बन रही जिस साइड से इंसिडेंट आ रही, तो नेचर क्या है इसका, रियल है। कैसी बन रही, उल्टी बन रही, तो क्या है, इन्वर्टेड है, रियल और इन्वर्टेड इमेज बनेगी। जितना ऑब्जेक्ट था उससे छोटी बनी तो क्या बनेगी, डिमिनिश्ड बोलेंगे या स्मॉल इन साइज बोल देंगे। तो आई होप दोस्तों ये भी आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट इमेज बोलते हैं व्हेन ऑब्जेक्ट एट सी, अगर ऑब्जेक्ट कहाँ है, सी पे, तो फिर से बना देते हैं हम, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारे पास कनकेव, ठीक है, ये हमारे पास फोकस, ये हमारे पास क्या, सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है हमारे पास, सी पे रखा है। ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, सी पे। तो फिर से दोस्तों पहली लाइन कहाँ से आएगी, यहाँ से गई, इस किसके पैरेलल गई दोस्तों, ये गई हमारे पास प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गई, ठीक है। तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जब भी आती है तो कहाँ मीट करती है, पहला फार्मूला फोकस पे मीट करती है, ठीक है। दूसरी बात, हम दूसरी लाइन कहाँ से पास कराएँगे इसको, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। दूसरी लाइन हम कहाँ से पास करवाएँगे इसको, दूसरी लाइन पास करवाएँगे हम फोकस से। तो जब भी फोकस, दूसरा फार्मूला फोकस से लाइन पास होती है तो कैसे मीट करती है, किसके पैरेलल आती है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है, तो कहाँ मिली है, यहाँ मिली। तो इमेज कहाँ बनी दोस्तों, ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिपीट होता है पेपर में, आपको बार बार बता रहा हूँ, यही वाला क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम पूछते पेपर में, ठीक है। hp tet में जब भी पूछा गया इससे क्वेश्चन तो इसी क्वेश्चन से पूछा गया है। जब भी ऑब्जेक्ट सी पे होगा तो इमेज कहाँ बनी, सी पे बनी दोस्तों। इमेज कहाँ बनी, सी पे ही बनती है। जब ऑब्जेक्ट सी पे रखा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा है, तो इमेज भी कहाँ बनेगी, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बनेगी। साइज दोस्तों जितने का ऑब्जेक्ट था उतने ही साइज रहा, तो साइज भी क्या रहता है इसका, सेम रहता है। इसी से क्वेश्चन आता है दोस्तों, साइज कैसा रहता है जब भी ऑब्जेक्ट सी पे रखा होता है, सेम साइज का ही ऑब्जेक्ट बनता है। दूसरा दोस्तों कैसे उसी साइड बना जिस साइड से इंसिडेंट रे थी, तो कौन सी इमेज बनेगी, रियल इमेज बनेगी, ठीक है। उल्टी बनी तो कैसे बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी, ठीक है दोस्तों।
तो रियल एंड इन्वर्टेड बनी, साइज सेम रहा, ठीक है, सेम साइज की इमेज बनी, ठीक है। चौथा पॉइंट पास हमारे पास when object is between C and F, जब ऑब्जेक्ट सी और एफ के बीच रखा जाएगा, ठीक है दोस्तों, बना देते हैं आपको ए बी, ठीक है दोस्तों, ये भी आप बना देते हैं आपको, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हमारे पास, सी और एफ के बीच रखा है। तो ये हमारे पास कनकेव, ये हमारे पास सी, ये हमारे पास एफ, तो ऑब्जेक्ट कहाँ हमारे पास सी और एफ के बीच है, ठीक है। ऑब्जेक्ट कहाँ हमारे पास सी और एफ के बीच है दोस्तों, ये स्क्रीन से बाहर चला जाएगा, ठीक है। मैं इसको यहाँ जैसे बना देता हूँ, ये हमारे पास ये, ये हमारे पास सी, ये हमारे पास एफ, ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, इसके बीच रखा है, ठीक है। तो हमारे पास लाइट कैसे पास होगी, ये पहले यहाँ से की पैरेलल गई प्रिंसिपल एक्सिस के कहाँ मिलेगी, फोकस पे मीट हो गई। तो दोस्तों यहाँ सॉरी फोकस और ये क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर है। तो पहले पैरेलल गई किसके प्रिंसिपल एक्सिस के कहाँ मिलेगी, फोकस पे मिलेगी। दूसरी लाइन दोस्तों ध्यान से सुनना, जो हमारे पास दूसरी लाइन थी वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होएगी, मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर कहाँ है दोस्तों, ये हमारे पास सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो यहाँ से पास करेंगे। ये तीसरा फार्मूला दोस्तों, जब भी हमारे पास लाइट सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती है तो वो वैसी रिफ्लेक्ट बैक होती है, मतलब यहाँ से जब ये पास हुई लाइट, ठीक है, तो ऐसे क्रॉस हुई तो वो वैसी क्या होता है, वापस बैक हो जाती है, ठीक है। तो जहाँ ये मिलेंगे दोस्तों, मान लो यहाँ जैसे ये मिल गए तो इमेज यहाँ बनेगी, इमेज कहाँ बनी, यहाँ बनी। तो जिस साइड लेंस था उस जिस साइड से इंसिडेंट आई उसी साइड इमेज बनी, ठीक है दोस्तों, उसी साइड क्या बनी, इमेज बनी, पर कहाँ बनी इमेज, बियॉन्ड सी। ये पॉइंट क्या था, सी, सी के पीछे इमेज बनी। तो जब भी ऑब्जेक्ट कहाँ सी और एफ के बीच होता है तो इमेज कहाँ बनती है दोस्तों, बियॉन्ड सी बनती है। कहाँ बनती है, बियॉन्ड सी बनती है, ठीक है। साइज क्या रहता है दोस्तों उसका, एन लार्ज रहता है। कैसी इमेज बनी, रियल बनी, जिस साइड से इंसिडेंट रे आई थी उसी साइड इमेज बनी तो रियल बनी, ठीक है। उल्टी बनी तो इन्वर्टेड बनी, ठीक है। वैसे ही सेम दोस्तों when object is at F, ये आप खुद बनाएंगे। जब भी ऑब्जेक्ट कहाँ है, एफ पे होगा, फोकस पे होगा, तो इमेज कैसी बनेगी दोस्तों, इन्फिनिटी पे बनेगी, ठीक है। हाईली बहुत ज़्यादा लार्ज बनेगी और रियल और इन्वर्टेड बनेगी। अब इसका लास्ट पॉइंट है दोस्तों, जब भी ऑब्जेक्ट कहाँ होगा, बिटवीन पी और एफ के बीच होगा। ये मैं आपको करवा देता हूँ दोस्तों, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आपको समझ आएगा कि कनकेव मिरर कैसी इमेज बनाता है, रियल और वर्चुअल बनाता है। कैसी इमेज बनाता है, रियल और वर्चुअल बनाता है। तो यही एक पॉइंट है जिसमें कनकेव मिरर कब बनाता है, कनकेव मिरर वर्चुअल इमेज बनाता है। तो ये वाला क्वेश्चन भी आ जाता है कि जब भी ऑब्जेक्ट कहाँ प्रिंसिपल ऑफ पोल और फोकस के बीच होगा, जब भी ऑब्जेक्ट पोल और फोकस के बीच होगा तो वो इमेज कैसी बनाएगा, वर्चुअल इमेज बनाएगा। तो ये वाला क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको इमेज बना के दे देता हूँ। हमारे पास कन, ये हमारे पास कनकेव मिरर है, लाइन लगाई, ये क्या हमारे पास, पहला हमारे पास फोकस होता है, फिर हमारे पास सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट का है हमारे पास, अब ये क्या रहता है, पोल है, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट का है हमारे पास सी और एफ के बीच, ए एफ है, तो ऑब्जेक्ट कहाँ होगा हमारे पास, ए मान लो ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो एक लाइट यहाँ आ गई, ठीक है। तो जब ये लाइट यहाँ से आती है तो पास कहाँ से होती है दोस्तों, जब भी सेंटर ऑफ जब भी पैरेलल आती है इसके प्रिंसिपल एक्सिस के आती है तो कहाँ से क्रॉस होती है? फोकस से। तो फोकस कहाँ है इसका? यहाँ पे। तो यहाँ से कहाँ हुई है? फोकस से पास हुई, ठीक है। जो हमने चार फार्मूले पढ़े थे वो इसीलिए मैंने आपको शुरू में पढ़ाए थे कि उससे आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आएगा। दूसरी लाइट जो है दोस्तों, दूसरी लाइट कहाँ से मीट करेगी ये? दूसरी लाइट जो हमारे पास आती है वो फोकस से क्रॉस होएगी, मतलब वो जो दूसरी लाइट आएगी वो हमारे पास पोल पे बजेगी। जब भी पोल पे बजती है, ये हमारे पास फोर्थ फार्मूला है, जब भी पोल पे बजती तो वो क्या कर देती है, बिल्कुल पैरेलल आ जाती है, ठीक है। पोल पे बजेगी तो जैसे इस एंगल से आई उसी एंगल से क्या हो जाती है, वो बैक हो जाती है, ठीक है। तो जब भी हम इसकी इमेज बनाते हैं दोस्तों, तो इसकी इमेज कैसे बनती है, इसकी इमेज बनती है दोस्तों यहाँ पे। जब भी ये वाली लाइन हमने क्या किया, आगे डॉटेड मिला के देंगे, ये वाली लाइट भी हम क्या डॉटेड मिला देंगे, तो इमेज जहाँ क्रॉस करेगी वहाँ क्या बन जाएगी, हमारे पास इमेज बन जाती है। यहाँ क्या बन जाती है इसकी इमेज दोस्तों, तो यहाँ इसकी इमेज बन गई। तो जो ये इमेज बनी हमारे पास, जो ये इमेज बनी ये क्या बनी, देखो दोस्तों इसमें इंपॉर्टेंट क्या था, ये जो इमेज बनी हमारे पास, सॉरी दोस्तों ये कट गया यहाँ पे, मैं यहाँ पे बता देता हूँ, ये, ये जो इमेज कहाँ बनी थी इसकी, यहाँ बनी थी, यहाँ बनी थी इमेज। तो ये जो लेंस से जिस साइड से इंसिडेंट लाइट आई उसके बिल्कुल ऑपोजिट बनी, मतलब लेंस से ऑपोजिट ये इमेज बनी। अभी तक इमेज कहाँ इसी साइड को बन रही थी, अब इमेज कहाँ बनी, लेंस से बिल्कुल परे बनी। तो जब भी लेंस से परे इमेज बनती तो वो कौन सी इमेज होती है दोस्तों, वर्चुअल इमेज होती है। कौन सी इमेज होती है, वर्चुअल इमेज होती है, ठीक है। अब दोस्तों ये इन्वर्टेड नहीं बनी, अगर ऑब्जेक्ट खड़ा था तो उसी साइड को बनी, ठीक है दोस्तों, ठीक है। तो ये कैसी इमेज बनी, इरेक्ट इमेज बनी, वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इन्वर्टेड होती तो क्या बनती दोस्तों, अगर ऐसे ऑब्जेक्ट है इन्वर्टेड होता तो ऐसे ऑब्जेक्ट तो इमेज कैसे बनी थी, इसकी उल्टी बननी थी। पर अगर ऑब्जेक्ट बिल्कुल खड़ा है तो ऑब्जेक्ट इमेज भी कैसी बनी, बिल्कुल सीधी बनी, तो उसको क्या बोलते हैं हम, इरेक्ट बोलते हैं। तो I hope आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा दोस्तों कि जब भी ऑब्जेक्ट कहाँ पोल और एफ के बीच होगा तो इमेज कैसी बनेगी दोस्तों, इमेज बनेगी वर्चुअल एंड इरेक्ट। इसीलिए सिर्फ एक केस में ही हमारे पास कनकेव मिरर वर्चुअल इमेज बनाता है। सिर्फ एक केस में हमारे पास कनकेव मिरर कौन सी इमेज बनाता है, वर्चुअल इमेज बनाता है। इससे पहले वो सिर्फ रियल इमेज बना रहा था, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास application of concave mirror. Concave mirror का हम यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कनकेव मिरर का यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं हम, कनकेव मिरर का यूज़ करते हैं हम सर्च लाइट टॉर्चेज में। जो मिरर होता है वो कौन सा होता है, कनकेव मिरर होता है। ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम्पल से क्वेश्चन आता है। मैं बार बार रोज हर एक वीडियोस में बताता हूँ कि hp tet में एग्जाम्पल से क्वेश्चन आता ही आता है। तो हमारे पास जो एप्लीकेशन है कनकेव मिरर की, काउंट, सर्च लाइट और टॉर्च, सारे एग्जाम्पल मैंने आपको लिख दिए हैं दोस्तों, सारे एग्जाम्पल लिख दिए हैं। इसी से क्वेश्चन आएगा, अगर आएगा पेपर में तो इसी से ही क्वेश्चन आएगा, इन्हीं एग्जाम्पल से क्वेश्चन आएगा।
तो जो हमारे पास कनकेव मिरर होता है सर्च लाइट और टॉर्चेज में यूज़ होता है, शेविंग मिरर में यूज़ होता है, सोलर कुकर, ये दोस्तों यहाँ मैंने आपको क्या बनाया, सोलर कुकर पैनल बनाता है। ये बहुत बार पूछते हैं दोस्तों, सोलर कुकर पैनल में कौन सा मिरर यूज़ होता है, कनकेव मिरर यूज़ होता है। डेंटिस्ट कौन सा यूज़ करते हैं, कनकेव मिरर यूज़ करते हैं। शेविंग जो हमारे पास शेविंग घर पे क्या होते हैं, बाथरूम में हमारे जो शीशे होते हैं वो कौन से शीशे होते हैं, कनकेव मिरर होते हैं दोस्तों, क्योंकि उसमें हम क्या करते हैं, शेविंग करते हैं, तो शेविंग मिरर भी हमेशा क्या होता है, कनकेव मिरर होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास कन्वेक्स मिरर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी। इसमें इंपॉर्टेंट सिर्फ एक लाइन है, उसको बस आप याद कर लोगे, उसी से क्वेश्चन आएगा। सिर्फ दो या तीन लाइन है इसमें इंपॉर्टेंट, एक नहीं सॉरी दोस्तों, दो तीन लाइन इंपॉर्टेंट है। इसके इमेज से कभी भी क्वेश्चन नहीं आता, आज तक कभी भी इस इमेज से कभी भी क्वेश्चन नहीं आया। इंपॉर्टेंट बस इतना है कि जो इमेज फॉर्म्ड होगी कन्वेक्स मिरर, जो भी इमेज फॉर्म करेगा कन्वेक्स मिरर, वो हमेशा कौन सी इमेज बनाएगा, वर्चुअल इमेज ही बनाएगा। कौन सी इमेज बनाएगा, वो वर्चुअल इमेज ही बनाएगा। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये क्या है, बहुत ज़्यादा हमारे पास इंपॉर्टेंट है। तो कन्वेक्स मिरर कैसा होता है दोस्तों, कन्वेक्स मिरर कैसा होता है, मैं आपको बना देता हूँ। ये क्या होता है हमारे पास, कन्वेक्स मिरर होता है, ठीक है। ये हमारे पास इसकी प्रिंसिपल एक्सिस होती है, ठीक है। यहाँ से हमेशा क्या आती है, इंसिडेंट रे आती है, ठीक है। तो इसका फोकस कहाँ रहता है, हमेशा आगे रहता है, ठीक है। सेंटर जो हमारे पास कर्वेचर है वो कहाँ रहता है, हमेशा आगे रहता है। पोल इसका यहाँ रहता है, ठीक है दोस्तों। इंसिडेंट रे कहाँ से आती है, यहाँ से आती है, ठीक है। तो जो हमारे पास कन्वेक्स होता है वो क्या होता है, डाइवर्जिंग होता है, तो इसलिए यहाँ पे ये डाइवर्ज कर देता है। तो हम इसको क्या लेते हैं, इमेजिनरी लाइन लेते हैं, जैसे डॉटेड ले ली तो कहाँ मीट करेगी, फोकस पे मीट करेगी, ठीक है। वैसे यहाँ से आई तो वो भी कहाँ मीट करेगी, फोकस पे मीट करेगी। तो इमेज कहाँ बनी दोस्तों, इमेज कहाँ बनी, जहाँ से इंसिडेंट रे आई उसके बिल्कुल ऑपोजिट इमेज बनी। कहाँ बनी, ऑपोजिट इमेज बनी। तो उसको क्या बोलते हैं हम, वर्चुअल इमेज बोलते हैं। तो ये हमेशा कैसी इमेज बनाता है, वर्चुअल ही इमेज बनाता है। तो इसीलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको बता दिया कैसे ये वर्चुअल इमेज बनाता है, कौन सी रियल इमेज होती है। सीधा सा फंडा दोस्तों, रियल इमेज कौन सी होगी, जो जिस साइड जिस साइड से इंसिडेंट रे आई है या जिस साइड को लेंस है उसी साइड अगर इमेज बन रही है, इस साइड को जहाँ भी इमेज बनेगी वो कौन सी होगी, रियल बनेगी। जब इस लेंस से पीछे जो भी इमेज बनेगी वो हमेशा वर्चुअल इमेज बनेगी। वैसे कन्वेक्स क्या था, ये था, ठीक है। तो यहाँ से रे आती थी तो इसका कहाँ था फोकस, यहाँ होता था दोस्तों, और कर्वेचर इस साइड होता है। तो इस जो भी इमेज बनेगी वो कहाँ बनेगी, फोकस या कर्वेचर के बीच ही बनेगी, ठीक है। तो लेंस से हमेशा क्या परली साइड को बन रही है, तो वो कौन सी इमेज बनाएगा, हमेशा वर्चुअल इमेज बनाएगा। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसके यूजेस, ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है ये वाला कि ड्राइवर मिरर जो भी यूज़ हो करते हैं हम पीछे देखने के लिए दोस्तों, कि पीछे से गाड़ी आ रही नहीं आ रही, तो वो कौन सा मिरर यूज़ होता है, कन्वेक्स मिरर होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये वाला एग्जाम्पल तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार रिपीट आ जाता है, ठीक है। स्ट्रीट लाइट्स होती है वो भी कन्वेक्स मिरर होती है, मैग्नीफाइंग ग्लास होता है, ठीक है, ये भी कौन सा होता है हमारे पास, कन्वेक्स मिरर ही होता है दोस्तों। मैग्नीफाइंग ग्लास तो आप समझते होंगे, ऐसे जैसा होता है, ठीक है, ठीक है, जिससे हम क्या करते हैं बचपन में खेलते थे, एक पेज लेते थे उसमें आग लग जाती थी, तो वो किसका एग्जाम्पल दोस्तों, कन्वेक्स मिरर का ही एग्जाम्पल है, ठीक है। तो इसके मैंने कुछ दो जगह इमेज बना दी, अगर एफ के पीछे अगर मिरर होगा, पोजीशन अगर इमेज की क्या होगी, एफ से पीछे होगी तो हाईली डिमिनिश्ड बनेगी, पॉइंट साइज बनेगी, कौन सी बनेगी, वर्चुअल इरेक्ट बनेगी, ठीक है। इरेक्ट की स्पेलिंग दोस्तों यहाँ गलत है, E R A C T होना था, वर्चुअल इरेक्ट बनेगी। इरेक्ट क्या होता है दोस्तों, अगर इमेज ऐसे है तो इमेज भी कैसी बनेगी, ऐसी बनेगी, ठीक है। इसमें इन्वर्टेड नहीं बनती, इन्वर्टेड का क्या मतलब था, ऐसे इमेज तो इसकी जो उल्टी बनेगी वो क्या होगी, इन्वर्टेड होगी, ठीक है। तो इसलिए कौन सी इमेज बनाता है, वर्चुअल और इरेक्ट ही इमेज बनाता है। तो नेक्स्ट है हमारे पास मिरर फार्मूला दोस्तों, तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मिरर फार्मूला को भी हम देख लेते हैं। मिरर फार्मूला क्या है हमेशा, मिरर फार्मूला है हमारे पास क्या दोस्तों, मिरर फार्मूला है हमारे पास one upon U plus one upon V is equal to one upon F, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं हम, मिरर फार्मूला बोलते हैं, ठीक है। इसमें दोस्तों याद करने की ये कि यू हमारे पास क्या होगा, यू हमारे पास होगा ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, यू क्या रहता है हमारे पास, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस रहता है, ठीक है। वी क्या होगा, इमेज का डिस्टेंस, वी क्या होगा दोस्तों, इमेज का डिस्टेंस, ठीक है। एफ क्या है इसमें, फोकल लेंथ है, एफ क्या है हमारे पास, फोकल लेंथ है। कई जगह हमारे पास एफ की वैल्यू दी होती है, उसकी वहाँ क्या होता है, या तो दोस्तों रेडियस ऑफ कर्वेचर दिया होता है, क्या दिया होता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है, ठीक है। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर का आधा क्या होता है, फोकल लेंथ होती है, मैंने शुरू में करवाई थी। तो, तो फोकल लेंथ क्या कैसे निकालेंगे हम, जितना रेडियस ऑफ कर्वेचर देगा अपॉन, अगर उसको टू से डिवाइड कर देंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, फोकल लेंथ आ जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारे पास मिरर फार्मूला है, मैंने बता दिया यू क्या है, इसमें ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, वी क्या है इमेज का डिस्टेंस, एफ क्या है हमारे पास फोकल लेंथ है। तो इससे बहुत बार चांस होता है कि कोई एक आधा Numerical भी आया है कई बार पेपर में, तो इसके Numerical भी बहुत इंपॉर्टेंट है। लीनियर magnification कैसे निकालते हैं हमेशा दोस्तों, magnification निकालते हैं हम एच डैश अपॉन एच से, इस magnification को हम एम से डिनोट करते हैं। Magnification कैसे निकालते हैं हम, एच डैश अपॉन एच से। एच डैश क्या है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान से देखना, एच डैश क्या है, हाइट ऑफ इमेज, जो डैश वाली वो क्या है, हाइट ऑफ इमेज, हाइट है दोस्तों यहाँ पे, डिस्टेंस नहीं है। एच डैश क्या है, हाइट है, ठीक है। एच क्या है इसमें, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, जो ऑब्जेक्ट हो रखा होगा वो क्या है हमारे पास, ऑब्जेक्ट है, ठीक है दोस्तों। ऑब्जेक्ट और इमेज तो पता है ना आपको कि कोई ऑब्जेक्ट होता है जो इसकी इमेज बनती है वो क्या होती है, इमेज होती है, ठीक है। तो यहाँ कंफ्यूजन मत होना, ठीक है। एच ऊपर क्या आएगा हमेशा, अपॉन से ऊपर क्या आएगा, हाइट ऑफ इमेज आएगी, पहले क्या आएगी, हाइट ऑफ इमेज आएगी, हाइट ऑफ इमेज आई, अपॉन से नीचे क्या आएगा, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट आएगा। कई जगह इसको हम डिनोट करते हैं माइनस वी अपॉन यू से भी इसको डिनोट करते हैं मिरर फार्मूला को।
ये भी हम आगे बताएंगे। देखो दोस्तों यहाँ लिखा होगा। हाँ एक और बात इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी बहुत ज़्यादा बार रिपीट हुआ हुआ क्वेश्चन है कि जो लीनियर magnification होती है किसकी, प्लेन मिरर की, वो क्या रहती है, हमेशा प्लस वन रहती है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Linear magnification of plane mirror क्या रहती है, हमेशा प्लस वन रहती है। ये भी बहुत ज़्यादा रिपीट हुआ हुआ क्वेश्चन है। तो magnification क्या है दोस्तों, ये इसका फार्मूला याद रखना हमारे पास, एच डैश एच क्या है हमारे पास, हाइट ऑफ इमेज एच, और जो सिंपल एच है वो क्या है, height of object which is equal to minus, दोस्तों इसमें ध्यान रखना नेगेटिव वी क्या है इसमें, अभी अभी देखा हमने वी क्या है, इमेज ऑफ डिस, इमेज ऑफ जो हमारे पास इमेज बनी ऑब्जेक्ट की, उसको किससे वी से डिनोट करते हैं, डिस्टेंस ऑफ इमेज, और यू से क्या डिनोट करते हैं, डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो इसका हम एक आधा Numerical कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साइन कन्वेंशन भी मैंने आपको नहीं करवाया, तो Numerical के साथ ही हम साइन कन्वेंशन करेंगे, ठीक है। साइन कन्वेंशन वही चलते हैं दोस्तों, ये हमारे पास, ठीक है, जो इससे परे होगा वो नेगेटिव, जो इधर को होगा वो पॉजिटिव, जो ऊपर को होगा वो पॉजिटिव, और जो नीचे को होगा वो क्या होगा, नेगेटिव, ठीक है। तो आई होप आपने ग्राफ तो सबने पढ़ा होगा, ठीक है। तो ये क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। इस साइड को सारे पॉजिटिव, इस साइड को सारे नेगेटिव, ऊपर को सारे पॉजिटिव, नीचे को सारे नेगेटिव, ठीक है। तो अ कनकेव मिरर दे रखा है, produce three times enlarge image of an object placed at ten centimetre in front of it, calculate the radius of curvature. हमारे को रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालना है, आर की वैल्यू निकालनी है हमारे को, ठीक है। पहले तो जो चीज़ दी होती है उसको लिख लेना चाहिए, जो चीज़ नहीं दी होती है उसको फाइंड आउट करना चाहिए, ठीक है। तो हमारे पास क्या दिया कि हमारे पास दिया कि ऑब्जेक्ट की प्लेस दी रखी है कि ना ten centimetre in front of it, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट क्या होगा दोस्तों, हमारे पास यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस नेगेटिव आ जाएगी, टेन कितनी आ जाएगी, टेन सेंटीमीटर आ जाएगी, ठीक है। मैग्नीफाइंग थ्री टाइम्स दे रखा है, तो मैं एम की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, थ्री टाइम्स थी दी तो थ्री आ जाएगी, ठीक है। तो अब सिंपल सा फार्मूला, एम क्या होता है दोस्तों, माइनस वी अपॉन यू भी होता है। एम क्या रहता है हमारे पास, माइनस वी अपॉन यू रहता है, ठीक है। तो इसमें माइनस वी की वैल्यू, एम की वैल्यू कितनी थी, थ्री थी, ठीक है। वी की वैल्यू हमारे को फाइंड, फाइंड आउट करनी थी, इसलिए माइनस वी वैसी रहती है, यू की वैल्यू कितनी थी, माइनस टेन थी, ठीक है। तो ये कट गया, ठीक है। अब इस टेन को जब हम परे ले जाएंगे तो वी is equal to कितना बन जाएगा, thirty, ten multiply three which is equal to thirty. तो हमारे पास इमेज की, इमेज की डिस्टेंस आ गया कितना, थर्टी सेंटीमीटर आ गया। ये हमने कहाँ से निकाला, मैग्नीफाइंग से निकाला, ठीक है। अब हम फिर से मिरर फार्मूला का यूज़ करेंगे, ठीक है। हमारे को क्या निकालना है, रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालना है, मतलब आर की वैल्यू निकालनी है। आर की वैल्यू क्या है, आर किसके बराबर होता है, एफ बाय टू के वैल्यू बराबर होता है। मतलब पहले अगर हम एफ की वैल्यू निकाल देंगे तो आर की वैल्यू हम निकाल सकते हैं। तो और एफ की वैल्यू कहाँ से निकालेंगे हम, एफ की वैल्यू निकालेंगे मिरर फार्मूला से। मिरर फार्मूला क्या होता है हमारे पास, one upon F is equal to one upon U plus one upon V. Value भर दो, वन अपॉन एफ ऐसी रहेगा, वन अपॉन यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, minus ten plus one upon V की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, वी की वैल्यू आ जाएगी थर्टी, जो अभी अभी हमने निकाली, ठीक है। एलसीएम ले लेगा तो इनको सॉल्व करके कितना आ जाएगा हमारे पास, माइनस टू बाई थर्टी, तो which is upon minus one by fifteen, one by fifteen. तो एफ कितना आ जाएगा, F is equal to minus one by fifteen रह जाएगा। तो इसको परे ले गए, ठीक है, वन बाय वन, तो एफ की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, माइनस फिफ्टीन आ जाएगी। एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस फिफ्टीन आ जाएगी। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है, R is equal to F by two होता है।
रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है हमारे पास, R is equal to F by two होता है। सॉरी दोस्तों मैंने यहाँ पे गलत बोल दिया, radius of F is equal to कितना होता है, आर बाई टू होता है। सॉरी दोस्तों कई बार गलती हो जाती है, कन्फ्यूजन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एफ की वैल्यू कितनी थी, एफ की वैल्यू हमने निकाली माइनस फिफ्टीन आई थी, माइनस फिफ्टीन आई थी, आर वैसी रहेगा, टू वैसी रहेगा, टू पर ए चल जाएगा तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस थर्टी सेंटीमीटर आ जाएगी। तो ये हमने रेडियस ऑफ कर्वेचर निकाला। सिर्फ वैल्यू अगर आपको पता चल जाए, ठीक है, कि क्या हमारे को दिया है और क्या हमारे को निकालना है, तो आप कोई भी Numerical आराम से कर सकते हैं। इतना टफ Numerical कभी भी, इतना तो टफ कभी भी नहीं आएगा hp tet में, डायरेक्ट वैल्यू निकालने को Numerical आएगा, ठीक है। हो सकता है कमीशन में ऐसा Numerical देखने को मिल जाए, पर hp tet में इतना टफ Numerical नहीं आता। तो नेक्स्ट बढ़ते हैं हम, अ, 2 centimetre height of object is placed at a distance of 20 centimetre, 2 centimetre height of object, ठीक है। तो यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर आ जाएगी। डिस्टेंस कितना दिया, place distance from a concave mirror, ठीक है। तो डिस्टेंस कितना दिया, 20 सेंटीमीटर दिया, मतलब सॉरी दोस्तों हाइट दे रखी है, हाइट क्या होती है हमारे पास ऑब्जेक्ट की एच, तो एच कितना दे रखा है हमारे पास, 22 सेंटीमीटर दे रखा है, ठीक है। डिस्टेंस कितना दे रखा है, मतलब डिस्टेंस you कितना दे रखा है, 20 सेंटीमीटर, तो माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर लिख लिया हमने। From a concave mirror a real image, image की डिस्टेंस भी दे रखा है, वी कितना दे रखा है हमारे पास, माइनस फोर्टी सेंटीमीटर दे रखा है, ठीक है। तो हमारे को क्या क्या पता चला है, हमारे को यू की वैल्यू पता है, वी की वैल्यू पता है, ठीक है। तो भर दो, one upon F is equal to one upon U plus one upon V, ठीक है। वन अपॉन एफ वैसे ही रह गया, यू की वैल्यू कितनी थी, ट्वेंटी थी, कितने माइनस के, तो माइनस के one by twenty plus V की वैल्यू कितनी फोर्टी, तो माइनस के वन बाई फोर्टी, तो प्लस माइनस माइनस बन जाएगा one, one upon twenty minus minus one by forty, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा हमारे पास माइनस थ्री बाई फोर्टी, ठीक है। एक और बात याद रखना, वन बाय एफ कितना आया, माइनस थ्री बाई फोर्टी, ठीक है दोस्तों। तो ये क्या है, वन बाय एफ है, ये क्या है, वन बाय एफ है, तो माइनस थ्री बाई फोर्टी, ये आया थ्री बाई फोर्टी। तो जब एफ को इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्या आएगा, minus three F is equal to forty, ठीक है। और एफ is equal to कितना आएगा, फोर्टी अपॉन थ्री। तो यहाँ भी दोस्तों कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, हम डायरेक्ट इसको थ्री बाई फोर्टी को क्या कर, कर देते हैं, काट देते हैं, ठीक है। तो इस एक गलत आंसर आ जाएगा। ये क्या बनेगा हमेशा माइनस फोर्टी बाई थ्री, क्योंकि वन बाय एफ क्या था पहले अपॉन में था, जब इसको ऊपर लाएँगे तो ये, ये भी क्या हो जाता है, इंटरचेंज हो जाते हैं, ठीक है। तो जब हम इसको काटेंगे तो कितना आएगा, minus thirteen point three three आ जाएगा। तो अगर नेगेटिव में आंसर आया तो कौन सा मिरर यूज़ कर रहे हैं हम, कनकेव मिरर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। ये आपको प्रैक्टिस से ही क्वेश्चन आएँगे, ठीक है, आप प्रैक्टिस कर लेना ऐसे क्वेश्चंस की, ठीक है। ये तो मैंने जनरल आपको बताया कि कैसे ये क्वेश्चन सॉल्व होंगे।
तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी यहीं ख़त्म होती है। कल जो हम वीडियो लेके आएंगे आपको डे एट, वो आपको इसी चैप्टर का पार्ट टू होगा जिसमें हम refraction के बारे में करेंगे, ठीक है। आज वीडियो थोड़ी लंबी होगी इसलिए हमने जो उसके लास्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करते हैं वो भी हम उसी वीडियोस के एंड में करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ गई हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैंने अभी शुरू में भी आपको बोला था कि अगर आपको वीडियो पसंद आ गई तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और लाइक ज़रूर करना। Thanks for watching this video.